आपने धर्म का प्रचार करते हुए 20 वर्षों तक कठोर यात्राएं की पर व्यक्तिगत तोर पर आपकी सेवा करने वाला आपके समीप कोई नहीं था मैं चाहता हूँ मैं आपके समीप रहकर आपकी सेवा कर सकूँ आनन्द मुझे भी कही दिनों से तुम जैसे ही व्यक्तिकी चाहती तुमसे अच्छा कौन हो सकता है अच्यों आओ गुरुदेव महाराज विम्बसार की कारागार में हत्या कर दी गई है जाओ मेरी पहली सफलता देवदत की पहली सफलता अब क्या आदेश है गुरुदेवदत्त अजाद शत्र तुम्हारे पिता विम्बसार बुद्ध के बहुत अधिक प्रभाव में आ चुके थे और वो उनकी सेवा करने लगे थे इसी कारण इसी कारण आपके कहने से मैंने उनकी हत्या कर दी है इसी कारण इसी कारण तुम पूर्ण तयासुरक्षित हो अजाशत्रु पित्र हत्या क्या पाप नहीं है तुमने कोई पाप नहीं किया है अजाशत्रु हर सम्राट को किसी न किसी मुल्य पर स्वैम की रक्ष तो उसने तुम्हारे पिता की रक्षा क्यों नहीं की वो तो उनके भक्त थे सत्य है सत्य है आप सत्य कह रहे हैं गुरुदेव बुद्ध को समाज में विशिस्त स्थान मिल चुका है मैंने उनसे कहा कि उनका भार उठाकर मैं समसंग चला सकता हूं पर उन्होंने मेरे परामर्ष को नहीं माना और मेरा अपमान किया बुद्ध वैरागी नहीं है पर कितने ही विद्वान ब्रामणों ने अपने वैदिक मार्ग को छोड़कर बुद्ध का मार्ग अपनाया है अजाजशत्र, बुद्ध अपनी चत्राई से अच्छे अच्छे लोगों पर अपना दुष्प्रभाव डाल रहा है मुझे एक बार उनसे मिलकर उनके बारे में और अधिक जानना है सावधान, सावधान अजाजशत्र, कहीं तुम भी उसके जाल में फस न जाओ मैं तुम्हें चेतावनी दे रहा हूँ, बुद्ध से सावधान रहना आनन्द जी भगवन मैं किसी समुह के यहां आने कित्वनी सुन रहा हूँ भगवन, मेरी माता, आपकी माता, महाराणी प्रजापती कौत में, राजकुमारी यशोधरा, जनपत कल्यानी और बहुत से लोग आ रहे हैं आनन्द, तुम भली भाती जानते हो, मैंने इससे पहले भी उन्हें प्रवज्चा देना स्विकार किया था मा प्रजापती ने आपकी जन्म से ही सेवा की है, आपका स्ने और प्यार उनकी पास रहा है, अब उनकी पास कुछ भी नहीं है संसार अब उन्हें कुछ नहीं दे सकता, वे अब संसार से मुक्ती चाहती है, जिस मुक्ती का वचन आपने संसार को दिया है भगवन इस संसार से त्याग और वैराग्य लेकर आशा और इच्छा के बिना वो आपकी क्रिपादिष्टी की प्रतिक्षा कर रही है मुझे शमा करना यदि मैं ये कहूं कि आपका कर्तव्य है उनकी सेवाओं का पुरस्कार देना मा का अदमी इतनी दूर से पध्यात्रा करके आई हैं उनकी कोमल पैरों से लहू बहरा है ये शोदरा की भी यही दशा है आनन्द मैं अब अपना निर्णे पदलने के लिए विवश हूं क्योंकि मेरे पास दूसरा कोई विकल्प नहीं है उन्हें संघ में सम्मिलित कर लिया जाएगा पस्त्रियों के लिए नियम अलग होंगे प्रणाम भगवन भगवन आपने संघ में इस्त्रियों के प्रवेश की अनुमति दे दी जो कुछ भी हुआ वो संघ का भाग्य था भगवन इसमें किस प्रकार का भाग्य है स्त्रियों की संघ आधिक हो जाएगी जिस प्रकार किसी दुर्ग में बालक और स्त्रियां आधिक हो तो दुर्ग को निर्बल कर देते हैं वे दुर्ग को किस प्रकार निर्बल कर सकते हैं भागवन? चोंकिस त्रियों और बालकों के होने से दुर्ग को आंतरिक सुरक्षा प्रदान करने पड़ती है बहुत संकी भी यह स्थिति होगी मुझे आशा थी कि मेरा मार्ग एक सहस्तर वर्षों तक अस्तित्व में रहेगा पर इस परिवर्तन के बाद आधे समय तक अर्थात केवल पांच सो वर्षों तक ही अस्तित्व में रहेगा आधरन ये बुद्ध मैं आजात शत्रू राजा विंबिसार का पुत्र आप कहते हैं आप अपने मार्ग के रचीता है इसका क्या प्रमाण है मेरा अनुभव आपका मार्ग आपकी इस कलपना पर आधारित है कि संसार में केवल दुख है हाँ पर यहां आनंद भी तो है वो तो जाने वाला है अस्थाई है अपने पुण्य से मनुष्य उस आनंद को स्थाई बना सकता है मृत्य तो निश्चित है वही दुख है आनंद के अर्जन के लिए यग्यादी के रास्ते है मनुष्य आनंद के पीछे तोड रहा है इसमें क्या दोश है आनंद की खोज उसका अनुसरण दुखों से भागने के लिए है यही शाश्वत सत्य है मैं समझ गया हूं कौतम पर मुझे सन्यास मार्ग के बारे में कुछ संदे है वो क्या है यह श्रमन कुछ भी नहीं करता न कुछ कमाता है न किसी की सेवा करता है आप क्या कहेंगे इसे क्या आपने किसी आचार्य से इस विशय पर विचार्मी मर्श किया है हाँ पून कश्यप, भसकरी गोसाल, अजीत केश कामली ने अपने मार्ग, अक्रियावाद, उच्छेदवाद के बारे में बताया पर किसी ने मेरी शंका का समाधान नहीं किया मैं चाहता हूं आप मेरे प्रश्नों का उत्तर दे मेरे मार्ग में श्रमन सम्मान का इसलिए पातर है क्योंकि उसने अपने कामनाओं पर विजय प्राप्ट कर ली है श्रमन, ग्रहस्त को सच्चाई और त्याग के प्रेरणा देता है वो स्वयम शांती का अनुभव करता है गौतम बुद्ध, आपने मेरे सारे संदेह दूर कर दिये है मैं आपके मार्ग में शरण चाहता हूं यदि तुम्हारे पाप न होते तो तुम्हे परमपत प्राप्थ होता मुझे अपने पिता की हत्या के पाप का पश्चाताप है मैं जानता हूं पर तुमने ये देवदत के संकेत पर किया है जिसका तुमने शिश्य के रूप में अनुसरण किया है मेरे अपराद का बोध राद दिन मेरा पीछा करता है। मैं अशान्थ हूँ। इस पाप के लिए सबस्याधिक देवदत उत्तरदाई है। जो गुरू, इर्शा, एहंकार और ग्रणा का भाव दूसरे गुरू के लिए रखता है। वो अपने शिश्यों में भी दुष्ट भावनाएं भर देता है। राजन, शान्ति और अहिंसा का मार्ग अपना कर अपने पापों को धोलो। तुम्हारा भविश्य है, देवदत का नहीं। प्रभू, भैंकर हत्यारा अंगुली माल जेत्वन में प्रवेश कर चुका है। कहा जाता है कि वो लोगों की हत्याय कर उनकी अंगुलियों की माला अपने गले में पहन लेता है। बुद्ध। तुम मुझसे क्या चाहते हो अंगुली माल। बुद्ध। मैं तुम्हारी हत्या करना चाहता हूँ। मैं तुम्हारी उंगलिया काटकर अपने इस माला में पिरोना चाहता हूँ। तो विलम किस लिए। अपने इच्छा पूरी करो। मुझे कोई आपत्ती नहीं। क्या। तुम्हें मुझसे कोई भै नहीं लग रहा। लोग तो केवल मेरा नाम सुनकर मैं इसे काप उठते हैं। मुझे तुम्हारा कोई भै नहीं अंगुली माल। तुम स्वयम भैभीत और शांत हो। ये तुम क्या कह रहे हो बुध। मैं अंगुली माल और भैभीत। तुम मेरा परिहास कर रहे हो। तुम्हारी हिंसा में ही तुम्हारा भै चुपा हुआ है। क्या तुम्हें ग्यात है बुध। यदि मैंने तुम्हारी हत्या कर दी, तो मेरा एक सो व्यक्यों के हत्या का लक्ष पूरा हो जाएगा। इससे तुम्हारा क्या लाव होगा। इससे तुम्हें और अधिक भै और अशांती मिलेगी। अशांती? क्यों मिलेगी मुझे अशांती? जो हत्याएं तुमने की है, उनके लिए तुम जीवन भर पश्चाताप करोगे, तुम्हारा जीवन नर्ख हो जाएगा, निरंतर भै में डूप जाओगे क्यों? क्यों कि जो आतंग और हिंसा तुम फैलाते हो, वही लौट कर तुम्हारे पास आती है यदि ये सत्य है, तो मुझे क्या करना चाहिए? ये हिंसा का मार्क छोड़ दो, और नया जीवन आरम करो परन्तु ये कैसे संभव है? ग्रिणा और हिंसा को त्यागने से, तुम्हारे मन को शांती मिलेगी मुझे ग्यात हो गया है कि वास्तों में मुझे चाहिए क्या? क्रिपे आप मुझे अपनी दया और करुणा का रक्षा का वज दिजे प्रभू यदि आप मेरे पापों के लिए मुझे ख्षमा कर देंगे, तो मैं आपके शर्में दीशा ले लूँगा प्रूँगा आज से तुम्हारा नाम अंगुलि माल नहीं अहिंसक है अहिंसा के पत पर चलो और निर्वान प्राप्त करो बंत मेरे साथ इस महामंत्र का उच्चारण करो बुद्धम शर्णम गच्चामी धमम शर्णम गच्चामी संगम शर्णम गच्चामी भगवन आपने खोच की है मानव जीवन दुख्य सिवाए कुछ भी नहीं है उत्तम तो यह है आनद पूर्वक कई जीवन जीकर वैदिक यज्यों के फलस्वरूप स्वर्ख प्राप्त किया जाए इसमें क्या तोश है भगवन विद्वान ब्रामणों तुम मेंसे कोई जानता है कि स्वर्ख कैसा दिखता है नहीं भगवन क्या तुम्हारे आचारियों ने जिन्होंने तुम्हें योग शिक्षा दी उन्होंने स्वर्ख को देखा है नहीं भगवन क्या तुमने किसी अन्य के बारे में सुना है जिसने स्वर्ख देखा हो नहीं भगवन स्वर्ग के बारे में बिना सुने बिना सूचना के यज्य करके कहां जाओगे क्या आपका ये आर्थ है कि स्वर्ग नहीं है मैंने स्वयम स्वर्ग देखा है आप सब अपने नेतरों को बंद करो आप स्वयम ही स्वर्ग देख सकते हैं